आहार निद्रा भय मैथुनम चा सामान्यमेतत् पशुभे निराणाम धर्मो ही तेषा मधिको विशेषा धर्मेण हीन पशुए समान। अर्थात आहार, निद्रा, भय और मैथुन, ये चार चीजें पशु और मनुष्यों में समान हैं। केवल धर्म ही ऐसी चीज है जो मनुष्यों को पशुओं से अलग करती है। तो सवाल ये आता है, आखिर धर्म है क्या? धर्म किसी मूर्ति की पूजा या किसी परंपरा को मानना नहीं। धर्म का मतलब है प्रकृति का नैसर्गिक नियम। आज जब मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ, ये बुद्ध पूर्णिमा के एक दिन बाद है। बुद्ध ने धर्म की कुछ विशेषताएं बताई। बुद्ध ने कहा, स्वक्खातो भगवता धम्मो अक्कालिको ओप्पनेहिको एहि पस्सिको पच्चत्तम वेदी बाहु विनिहुभूति। मतलब धर्म स्वक्खातो भगवता धम्मो, धर्म एकदम स्पष्ट होता है, उसमें कोई लाव लपेट नहीं होती, उसमें कोई चीजें नहीं जुड़ी होती, कुछ करने से कुछ नहीं मिलता, धर्म कर्म से बनता है। अक्कालिको, वो सनातन है, वो सबके लिए है, उसमें कोई भेदभाव नहीं, वो सबको एक तरह से देखता है, वो सार्वजनीन है। ए ही पस्सिको, मैं बोल रहा हूं इसलिए मत मानिए, आइए खुद देखिए धर्म क्या है, धर्म में दीक्षित होइए, धर्म को समझिए, धर्म क्या है उसको जानिए। किसी पंडित, मौलवी, पादरी या किसी अन्य ऐसे बड़े व्यक्ति ने आपसे बोल दिया तो धर्म को मानिए नहीं, धर्म को जानिए। धर्म को जानना जरूरी है, धर्म को सिर्फ मान के बैठ जाने से धर्म नहीं होता। पच्चत्तम वेदी बाहु विनिहुभूति, यही सारी बातें मिलके धर्म बनता है। आज की तारीख में जब हम अपने अगल बगल देखते हैं तो लोग कुत्ते बिल्लियों से बुरी तरह से धर्म के ऊपर लड़ रहे हैं। ये धर्म नहीं है, ये संप्रदाय है। जब आप हिंदू धर्म बोलते हैं तो धर्म गौण हो जाता है, हिंदू बड़ा हो जाता है। जब आप मुस्लिम धर्म बोलते हैं तो मुस्लिम बड़ा हो जाता है, धर्म गौण हो जाता है। धर्म वो प्रकृति का नैसर्गिक नियम है जिसको हम और आप सब फॉलो करते हैं, जो सार्वजनीन है, जो सनातनी है। आप कोई भी धर्म पढ़िए, चाहे वो हिंदू हो, जैन हो, बौद्ध हो, सिख हो, मुस्लिम हो, उन सब का ये कहना होता है कि हम जब पैदा होते हैं तो हम उसी धर्म में दीक्षित होते हैं। समय के साथ हमारे अंदर कुरीतियां आती हैं, हम दूसरे धर्म में चले जाते हैं। कारण ये है कि धर्म सिर्फ एक है, वो धर्म है प्रकृति के नियम का पालन करना। हम प्रकृति को एक जगह बर्बाद करते हैं, उसकी इकोनॉमी को खत्म करते हैं, आपस में मारकाट करते हैं और बात करते हैं धर्म की। हम मस्जिदों को, गिरजाघरों को, मंदिरों को तोड़ते हैं और बात करते हैं धर्म की। पुराने समय में आक्रांताओं ने मंदिर तोड़े और धर्म की बात की, आज के समय में मस्जिद तोड़ेंगे और धर्म की बात करेंगे। ये कितना सही है, कितना गलत, ये आप समझिए। मैंने आपके सामने तथ्य रखे हैं, इन तथ्यों पे विचार करिए। मैं किसी की तरफ नहीं हूं। हो सकता है जो मूर्तियां होती हैं, जो आपके सिंबल्स होते हैं, चाहे वो मंदिर हो, मस्जिद हो, उन आक्रांताओं की याद दिलाते हैं कि उन्होंने आपके ऊपर कितना अत्याचार किया।
हो सकता है उसको तोड़ने से आपको थोड़ा रिलीफ मिल जाए, पर आप धर्म में दीक्षित नहीं हो रहे हैं, आप धर्म में आगे नहीं बढ़ रहे हैं। धर्म में आगे बढ़ने के लिए इस प्रकृति के नैसर्गिक नियम को समझना पड़ेगा। हर मनुष्य के अंदर वो शक्ति दी है जिसको वो जगा के, उस शक्ति का उपयोग करके, संवेदनाओं के ज़रिए, अपनी सांस के ज़रिए धर्म को समझ सकता है, धर्म के नियमों को समझ सकता है। इसीलिए मनुष्य का जीवन अनमोल है। व्यर्थ ना करें इस जीवन को, फालतू की चीज़ों में समय मत बर्बाद करें। पढ़िए, अपना संवर्धन करिए, दूसरों को बढ़ाइए। जो लोग ये बात करते हैं कि हमने तो हिंदुओं पे 500 साल राज किया, अब ये हमारे वो तोड़ रहे हैं तो इसमें कौन सी बड़ी बात है, तो उन गधों को भी ये समझने की ज़रूरत है कि इसमें सबसे ज़्यादा नुकसान आप अपना कर रहे हैं। आप तो अपनी राजनीति चमका रहे हैं, जो लोग आपके नीचे बैठे हैं, जो आपको अपना नेता मान बैठे हैं, उनके ऊपर क्या बीत रही है, इन सबको देख के आपको समझ नहीं आता। आज मुसलमानों की 75% से ऊपर फीसदी जनसंख्या ऐसी है जो कुपोषित है, जिनको खाना नहीं मिल रहा, जो खाने के लिए मोहताज है, सही एम्प्लॉयमेंट नहीं है, पढ़ाई सही नहीं है, फिर भी उनके नेता आकर अगर ऐसी बड़ी बड़ी बातें करते हैं तो तुमसे ज़्यादा बुरा चाहने वाला मुसलमानों का कोई नहीं है। और सेम ऐसा ही हिंदुओं के लिए है। अगर आज आपके पास खाने के लिए खाना नहीं है, एक सौ दस रुपये लीटर पेट्रोल है, आपके बच्चों को सही शिक्षा नहीं मिल रही, सही नौकरी नहीं मिल रही, और आप धर्म के संप्रदायों के पीछे भाग रहे हैं, तो आपको धर्म मुबारक। मेरा धर्म प्रकृति का नैसर्गिक नियम है। मैं ईश्वर में नहीं मानता, क्योंकि मैं इतना पढ़ चुका हूँ, मैं जानता हूँ कि ईश्वर का अस्तित्व होना ना होना मुझे प्रभावित नहीं करता। मुझे प्रभावित करता है मेरा कर्म, मेरा उपयोग। आप इसके बारे में क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। मेरा नाम मोहित है, ये टिप्पा है। नमस्कार।